Hello students, good morning. Today we shall read the fifth chapter of our book, okay? And the name of this chapter is quality, okay? Quality का अर्थ होता है गुणवत्ता। और ये जो है, ये कहानी जो है एक शू मेकर की है। शू मेकर मीन्स होता है जूते बनाने वाला, ठीक है? तो इसमें हम पढ़ेंगे एक कहानी मिस्टर जेसलर की। वो जो है एक जर्मन शू मेकर हैं और जो कि लंदन में आके बस गए हैं। और एक वो जूते बनाने के एक वो जो है परफेक्ट क्या है, कलाकार हैं। तो इस कहानी को हम पढ़ेंगे और देखेंगे कि कैसे कर उन्होंने अपने जीवन को जो है अपने कार्य के लिए पूर्णतः समर्पित कर लिया था। ओके, तो लेखक एक बचपन की याद करते हैं और एक बच्चे हैं वो, और तब से उस मिस्टर जेसलर को जानते हैं। Okay, I knew him from the days of my extreme youth. Extreme youth, लेखक कह रहे हैं कि मैं मिस्टर जेसलर को बहुत बचपन से जानता था। एक्सट्रीम यूथ मीन्स होता है बहुत बचपन से। Because he made my father's boot, क्योंकि वो क्या करते थे, मेरे पिताजी के जूते बनाते थे। He lived with his elder brother in his shop, वो अपने दुकान में अपने बड़े भाई के साथ रहते थे। Which was in a small by street in a fashionable part of London, ठीक है। और उनकी जो दुकान थी लंदन के एक सजे धजे मार्केट के एक गली में थी। The the shop had a certain quiet distinction, okay, जो उनकी दुकान थी वो अपने आप में थोड़ी सी भिन्न थी। क्वाइट डिस्टिंक्शन मीन्स थोड़ा सा भिन्न। Okay, there was no sign upon it other than the name of Jesler Brothers, यानी लेखक कह रहे हैं उसमें जो है जेस्लर ब्रदर्स के बोर्ड के अलावा कुछ भी नहीं लिखा हुआ था। He made and in the window a few pairs of boots, उस दुकान में जो एक जेस्लर ब्रदर्स का बोर्ड लगा हुआ था और साथ ही साथ वहाँ पे जो है एक दो उस खिड़की में जो एक दो जोड़ी जूते थे। He made only what was ordered and what he made never failed to fit. वो केवल उन्हीं जूतों को बनाता था जिन जूतों का उसको ऑर्डर मिलता था, और जिन जूतों को बनाते थे वो जूते बिल्कुल फिट आते थे, कभी भी उनकी जो है ऐसा नहीं था कि बनाए और वो ख़राब हो गई। To make boot such boot as he made seem to me then and still seems to me mysterious and wonderful. लेखक कह रहे हैं कि जो जूते वो बनाते थे उन जैसे जूतों का बनना मेरे लिए हमेशा ऐसा लगता था बड़ा ही रहस्यमय और चमत्कारिक। मिस्ट्रियस मीन्स रहस्यमय एंड वंडरफुल मीन्स चमत्कारिक, यानी लेखक की दृष्टि में चेस्टर जिन जूतों को बनाते थे वो बड़े क्या होते थे, आकर्षक, रहस्यमय और चमत्कारिक होते।
I remember well my shy remarks one day while stretching out to him my youthful foot. एक दिन लेखक कह रहे कि मैं जो है उनके पास के और मुझे याद है कि अपने पैर को दिखाते हुए, ठीक है, मैंने उनसे कैसे कर बात की, मैं थोड़ा शर्माते हुए बोला isn't it awfully hard to do Mister Gessler मैंने उनसे कहा कि मिस्टर जेस्लर क्या ये जूते बनाना जो है कठिन कार्य नहीं है? And he his answer given with a sudden smile from out of the readiness of his beard तो उनने भी तुरंत लंबी लंबी दाढ़ी के बीच से मुस्कुराते हुए मुझे उत्तर दिया it is an art okay उन्होंने कहा कि ये क्या है? ये एक आर्ट है। It is an art जो उन्होंने जर्मन लैंग्वेज में कहा। यानी जो उनका बोलने का तरीका था, वो क्या था? जर्मन था। और वो बोल रहे थे it is an art okay it was not possible to give to him very often his boot lasted terrible to go him to very it was not possible to go to him very often लेखक कह रहे कि ये संभव नहीं था कि बार बार मैं उसके पास जाऊँ, क्योंकि his boots lasted terribly यानी उसके जूते जो है बहुत कम फटते थे, बहुत कम खराब होते थे, बहुत लंबे समय तक वो चलते थे। Having something beyond the temporary some essence of boot stitched into them लेखक कह रहे हैं कि पता नहीं क्या था कि उन जूतों में उसने वो कौन सी चीज़ डाल देता था जिससे वो जूते क्या होते थे, बहुत लंबे समय तक चलते थे। One went in not as into most shop but restful जैसे कोई जाता था तो अधिकतर दुकानों की तरफ़ थोड़ा हटके वहाँ जाता, बड़े आराम से जाते हैं। As one enters a church and sitting on the single wooden chair waited ऐसा लगता था कि जब कोई दुकान में जाते, मानो वो चर्च में जा रहे हो, वहाँ पे बाहर में एक चेयर लगी रहती थी लकड़ी की और उसमें बैठ के इंतज़ार करते थे। A guttural sound and tip top of his slippers beating the narrow wooden stairs तब ऊपर से जो एक अजीब सी आवाज़ आती थी, कुछ काम करने की आवाज़ आती थी और धीरे धीरे लकड़ियों के सीढ़ी से उतरते हुए जेस्टर की चप्पलों की आवाज़ सुनाई देती। And he would stand before one without coat a little bent in leather apron वो थोड़ी देर में जो है हमारे सामने आ जाते थे। वो क्या थोड़े से झुके हुए और उन्हें एक लेदर का अप्रैन पहना होता था, उसके ऊपर से कोई कोट नहीं पहनी होती थी। With sleeves turned back blinking as if awakened from some dream of woods और जो है उनकी बाहें मुड़ी हुई होती थी, कमीज की जो बाहें होती मुड़ी हुई थी और उनकी आँखें इस प्रकार से ब्लिंकिंग करती थी, पलकें इस प्रकार से झपक झपकती रहती थी कि मानो वो जो है अभी अभी जो है किसी सपने से उठ के आए हों।
एंड I would say और वो जैसे उनको देखा मैंने कहा how do you mister how do you do mister Gessler mister Gessler आप कैसे हैं? Could you make me pair of Russian leather boots क्या आप मेरे लिए जो है रशियन लेदर के बूट्स बना सकते हैं? Without a word he would leave me retiring whence he came retiring means तो वापस जाना। वो कह रहे बिना मुझसे एक शब्द कही वो उसी जगह चले retiring whence he came means होता है जहाँ से आए थे, उसी तरफ़ चले गए और into the other portion of the shop या फिर दूसरी जगह चले गए। And I would continue to rest in the wooden chair और वो कह रहे कि मैं उस वुडन चेयर पे जो है काफ़ी समय तक इंतज़ार करता रहा। Inhaling the essence of street और वो कह रहे जब मैं वहाँ पे रुका रहा <clears throat> तो उन जूतों की वहाँ पे जो है खुशबू मेरे नाक में जा रही थी। Soon he would come back जल्दी वो वापस आया holding in his hand a piece of gold brown leather और अपने हाथ में जो है गोल्ड ब्राउन लेदर टुकड़ा लेके आया। With eyes fixed on it he would remark अपनी आँखें उस लेदर के टुकड़े पे गड़ाए हुए उसने कहा what a beautiful piece यानी उसने कहा, कितना सुंदर टुकड़ा है। When I too had admired he would speak again जब मैं भी उसकी प्रशंसा करने वाला था तो वो बोल पड़ा when do you want them यानी तुम्हें ये कब तक चाहिए? एंड I would answer तो मैंने कहा एज सुन एज कन्वीनियंटली कैन यानी जितनी जल्दी हो सके। And he would say tomorrow fortnight और if if he were his elder brother I will ask my brother तो वो कहता था, कल शाम तक या फिर जो है बोलता था कि मैं अपने भाई से पूछ लूँगा। तो यहाँ पे जो है कुछ मीनिंग वो हमने ये कहानी पढ़ी है तो मैं समझता हूँ कि आपकी इतनी समझ में आ गई होगी, बाकी हिस्सा हम कल पढ़ेंगे और इसके क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ तो आप उसके उत्तर को लिख के लाएँगे।